Hello hello mic testing one two three. Hello hello mic testing one two three.
So hey guys welcome back. तो गाइस जैसा कि आप लोगों को मैंने सुनाया कि कैसे हम लोग वॉइस को इन्हेंस कर सकते हैं और वॉइस का हम लोग Background Noise को कैंसिल कर सकते हैं। सो गाइस इस वीडियो में हम लोग इसी चीज़ों के बारे में बात करने वाले हैं कि कैसे भी हम लोग किसी भी रिकॉर्डिंग ऑडियो से हम लोग अपने Background Noise को कैसे हटा सकते हैं। सो गाइस जैसे कि आप मेरे को जानते हैं, मैं हूं Aquib Rahmani और आप देख रहे हैं Web Tech. तो चलिए शुरू करते हैं। सो गाइस जैसे कि अभी मैं अपने डिस्प्ले पे आया हुआ हूँ और सबसे पहले आपको यहाँ पे कुछ हम यहाँ पे रिकॉर्डिंग फॉर एग्जांपल रखे हुए हैं, इसको हम अभी चेंज करके दिखाने वाले हैं कि कैसे हम लोग इस रिकॉर्डिंग को हम लोग कैसे बेटर कर सकते हैं, कैसे इसका जो भी आपको Background Noise होगा वो कैसे प्रॉपर तरीके से कैंसिल होगा। तो गाइस यहाँ पे मैं बहुत ज़्यादा कुछ कॉम्प्लिकेटेड यहाँ पे नहीं लेकर के आया हूँ, काफ़ी ज़्यादा ईजी टू यूज़ है गाइस और ये एआई की हेल्प से हम लोग करने वाले हैं। सो गाइस यहाँ पे आपको अभी अडोबे ने नया अभी एआई लॉन्च किया है, ठीक है, जो कि ऑडियो enhance का है। सो गाइस यहाँ पे सबसे पहले आपको आ जाना है और यहाँ पे सर्च कर लेना है अडोबे वॉइस इन्हेंसर। तो जैसे गाइस आप इस तरीके से अपने गूगल पे अपने ब्राउज़र पे सर्च करोगे तो आपको सबसे टॉप में यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा कि यहाँ पे अडोबे पॉडकास्ट के तरफ से यहाँ पे enhance voice recording for free. So guys अभी के लिए यहाँ पे फ्री है गाइस और ये अभी बेटा वर्जन है। तो गाइस यहाँ पे हम लोग किस तरीके से अपने वॉइस को अपलोड करेंगे, किस तरीके से हम लोग यहाँ पे चेंजेस कर सकते हैं, उन सारी चीज़ों को मैं यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप आप लोग को इस वीडियो में कंप्लीट बता दूंगा। सो गाइस यहाँ पे कुछ सैंपल मेरे को देखने के लिए मिल जाता है। देख सकते हैं कि मैं यहाँ पे Official Website पे आ चुका हूँ। कुछ इस तरीके का यहाँ पे यूआई दिख रहा है अपने को और यहाँ पे देखने के लिए मिल जा रहा है कि enhance voice recording for free. All right, तो और यहाँ पे कुछ देख सकते हैं कि कुछ सैंपल ऑलरेडी यहाँ पे डाल के रखा हुआ है। तो चलिए गाइस मैं सबसे पहले इस सैंपल को प्ले करता हूँ और देखते हैं कि क्या हम लोग को यहाँ पे फ़र्क देखने के लिए मिल जा रहा है।
I'm in a conference room with the window open, and it's pretty echoey in here too. Not the best place to record audio. Yet with enhanced speech, all of the background noise and echo is gone, as if I recorded this in a
so guys देख सकते हैं कि काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ पे सैंपल तो दे करके रखा हुआ है। चलिए अब हम लोग चेक करते हैं अपने वॉइस को ही इसके अंदर अपलोड करके कि किस तरीके से हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं।
ऑल राइट गाइज, तो आप लोग को सबसे पहले क्या करना होगा कि देख सकते हैं कि यहाँ पे साइन अप और साइन इन का ऑप्शन देखने के लिए मिल जा रहा है। आपको सबसे पहले फर्स्ट टाइम आपको साइन अप पे क्लिक कर देना है और जैसे आप साइन अप पे क्लिक करेंगे गाइज तो कुछ इस तरीके से आप लोग यहाँ पे अपने ईमेल आईडी पासवर्ड डाल करके भी कंटिन्यू कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप यहाँ पे कंटिन्यू विद गूगल भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे आप लोग को कंटिन्यू विद गूगल करके दिखा देता हूँ। तो जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे गाइस तो जो भी आपका यहाँ पे ईमेल आईडी रहेगा उस तरीके से आप लोग यहाँ पे ईमेल आईडी को सिलेक्ट करेंगे और काफ़ी ज़्यादा ईजी है गाइस इसको यहाँ पे आपको साइन अप करना। तो देख सकते हैं कि यहाँ पे सिर्फ एक आपको टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना होगा और कुछ इस तरीके से हम लोग वापस से साइन इन हो करके अडोबे के इस साइट पे वापस ही रिडायरेक्ट हो जाएंगे। ऑलराइट, तो जहाँ पे अभी हमारा साइन अप का ऑप्शन आ रहा था वहाँ पे अभी हमारा ड्रैग ऑडियो यहाँ पे करके आपको देखने के लिए मिल जा रहा है। इसके ऊपर सिंपली आपको अपलोड करना है, आपका अपना जो भी रिकॉर्डिंग वॉइस है वो आपको सिंपली इसके ऊपर अपलोड कर देना है। अपलोडिंग का यहाँ पे फाइल का टाइप दिया हुआ है कि आप एम पी थ्री को यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं, वी ए वी फाइल को भी अपलोड कर सकते हैं। ऑलराइट, तो मैं यहाँ पे फटाफट से चलिए अपलोड करने के लिए यहाँ पे हम लोग किसी वॉइस अपने ले लेते हैं। तो मैं यहाँ पे अभी के लिए जो आप लोग को यहाँ पे दिखाया था रिकॉर्डिंग के नेम से हमारा एक फ़ाइल है, तो इसको आप फटाफट से जैसे ही आप सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे आपका इन्हेंसिंग स्पीच करके आ जाएगा। दैट मीन्स कि अभी आपका यहाँ पे जो भी वॉइस है उसमें अभी काम किया जा रहा है, इन्हेंसिंग किया जा रहा है। ऑलराइट, तो हम लोग थोड़ा सा वेट करते हैं गाइस। और राइट, देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारा हो चुका है इन्हेंस। तो सबसे पहले मैं इसको तो ऑफ करता हूँ और चलिए मैं फटाफट से देख लेते हैं कि हम लोग को यहाँ पे वॉइस किस तरीके से इन्हेंस करके यहाँ पे मिल रहा है।
Hello hello mic testing one two three. Hello hello mic testing. Hello hello. Hello hello mic testing one two three. Hello hello mic testing. Hello hello.
So guys देख सकते हैं कि यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा अच्छा और कि काफ़ी ईजिली हम लोग यहाँ पे अपने नॉइज़ को, बैकग्राउंड नॉइज़ को रिमूव कर चुके हैं और काफ़ी ज़्यादा इजी ट्रिप है गाइस और काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है। और अडोबे ने काफ़ी अच्छा यहाँ पे ए आई टूल्स के हेल्प से हम लोग यहाँ पे हर एक चीज़ अभी हमारा यहाँ पे देख सकते हैं कि कितने अच्छे तरीके से बैकग्राउंड नॉइज़ को काफ़ी हद तक मतलब कि हंड्रेड परसेंट आप बोल सकते हैं कि यहाँ पे नॉइज़ को रिमूव कर चुका है। और गाइस इसको डाउनलोड करना काफ़ी ज़्यादा इजी है। आपको यहाँ पे सिंपल सा डाउनलोड का बटन देखने के लिए मिल जाता है जिसको आप लोग टैप करके ईजिली आप लोग डाउनलोड वॉइस को कर सकते हैं। तो गाइस देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारा वॉइस डाउनलोड हो चुका है और कोई भी यहाँ पे पेड नहीं है, ये हंड्रेड परसेंट फ्री है। ऑलराइट, अगर यहाँ पे आपको अदर करना है तो सिंपली अदर पे भी अपलोड कर सकते हैं, कोई भी अदर आप लोग वॉइस सिलेक्ट कर सकते हैं इस पर क्लिक करके। सो गाइस इस तरीके से आप लोग भी अपने ऑडियो रिकॉर्डिंग को इसके ऊपर अपलोड कर सकते हैं और काफ़ी अच्छे तरीके से कुछ स्टेप के अंदर ही आप लोग अपने वॉइस से Background Noise को रिमूव कर सकते हैं। सो गाइस इस वीडियो में इतना ही, और कैसा लगा वीडियो आप लोग Comment करके ज़रूर बताएं। और गाइस वीडियो आप लोग को अगर हेल्पफुल लगता है तो hit the like button and do subscribe my channel. So guys मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।